भाई मैं भारत माता से मैं अकेले में तो बात कर सकता हूँ ना।
क्या पूछोगे?
मैं पूछेंगे ना कि मेरे लिए क्यों नहीं जगह है तुम्हारे आंचल में? क्या कोई सेठ तुम्हारी ज़मीन खरीद सकता है? क्या कोई सेठ तुमसे बड़ा हो सकता है? पूछूंगा। वो माँ है, मैं उससे कुछ पूछ सकता हूँ।
अब यहाँ पे ये बन गए हैं अब्दुल के बाप, जो शोले में थे कि एक दिन पूछूंगा उस खुदा से कि मुझे दो और बेटे क्यों नहीं दिए जो मैं शहीद कर देता, देश पे कुर्बान कर देता। यहाँ पे बोल रहे हैं एक दिन भारत माता से पूछूंगा कि क्या तुम्हारे आंचल में मेरे लिए कोई जगह नहीं। भाई तुम्हें कहाँ नेपाल भेज दिया किसी ने? यहीं पर हो भाई रवीश, यहीं पर हो, उसी घर में हो, उसी सड़क पे जा रहे हो जो भारत माता का ही है, जो गडकरी जी ने बनवाया एक्सप्रेस वे, उसी पे अपनी गाड़ी चला रहे होगे। तो ये कहाँ, मतलब ये इस तरह की बातें मुझे लगा एक जगह तो इन्होंने जो मैंने आपको शुरू में बोला कि मेरे पेट पे लात मार दिया और ये वो, वही बात रेड लाइट पर जो भीख मांगते हैं उसकी वाली बात पे दोबारा कि भाई ये, ये क्या कर रहे हो यार, अपने आप को कितना दीनहीन बताओगे यार। तुमने सत्ताईस साल काम किया एनडीटीवी में, अच्छी खासी सैलरी मिलती है, तुम एक अच्छी लाइफस्टाइल जीते हो,
तो आप खरीद नहीं सके तो हटा दिया। तो मुझे लगता है कि मुझे बेरोजगार करने के लिए हजारों करोड़ रुपए के दांव खेले गए हैं, कि हजारों करोड़ रुपए खर्च किए गए कि मुझसे किसी तरह से मुक्ति पालो, इसको बाहर कर दो।
खरीद नहीं सकते। इसका क्या तात्पर्य है? इसका तात्पर्य इनका ये था कि उनका ज़मीर नहीं खरीद सकते तो हटा दिया। आपको हटाया नहीं, आपने इस्तीफ़ा दिया है और इस्तीफ़ा बहुत लेट से आपने दिया है। आपने घर बैठे जो आपकी सैलरी लेनी थी लिया, एनडीटीवी में हो सकता है आपका कुछ स्टेक हो, वो हो, वो सारा आपने कर दिया और उसके बाद पूरे सुनियोजित ढंग से आप हटे हैं। नमस्कार दोस्तों, आजकल ravish kumar काफ़ी चर्चा में है। दो इंटरव्यू उन्होंने दिए हैं, एक Karan Thapar को दिया है और एक दिया उन्होंने Ajit Anjum जी को। और इससे पहले कि मैं उन दोनों ही इंटरव्यूज़ के अलग-अलग हिस्सों पर टिप्पणी करूं, हमने कई क्लिप्स निकाले हैं उनके और उस पर अपनी प्रतिक्रिया दूं और आप लोगों के कमेंट्स जो है उस पर जानूं। उससे पहले कुछ बातें मैं कहना चाहूँगा कि रवीश जो कर रहे हैं और जो नहीं कर रहे हैं और जो करते दिख रहे हैं, मतलब अपने आप को जिस तरह से प्रोजेक्ट करके दिखा रहे हैं, उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं। सबसे पहले तो उन्होंने Ajit Anjum को डेढ़ घंटे का एक दिया है, एक हिस्सा है, और उसके बाद फिर शायद एक घंटे का एक और है जो मैंने नहीं देखा, मैंने पहला वाला देखा पूरा। और वो मैंने इसलिए भी देखा कि हाल ही में बिहार में आप लोग जानते होंगे कि जहरीली शराब पीकर अभी तक जो डेटा आ रहा है 200 से अधिक अलग अलग अखबारों में आ रहा है कि 200 से अधिक लोगों की मृत्यु हो चुकी है। नीतीश कुमार का जो बयान आया था वो आप सबने देखा होगा कि किस तरह से विधानसभा के अंदर ऑलमोस्ट एक मतलब सड़क छाप गुंडे की तरह वो बोल रहे थे कि उसने दारू पी ही क्यों। और इस पर मैंने कल भी एक अभिषेक तिवारी के शो पे मैंने अपना एक लंबा इंटरव्यू है, वो जाके आप देख सकते हैं कि मेरे क्या विचार हैं। मैं इसकी चर्चा यहाँ पे क्यों कर रहा हूँ। Ajit Anjum मेरे ही ज़िले के हैं, बेगूसराय के, और उनका मैं इतिहास जानता हूँ, कैसे वो करके कहाँ पहुँचे हैं, उस पर मैं नहीं जाऊँगा। ravish kumar भी बिहार के हैं, नीतीश कुमार भी बिहार के हैं, और जो बिहार में हो रहा है ऐसा नहीं है कि रवीश के पास वो समाचार नहीं पहुंचा होगा या Ajit Anjum के पास वो समाचार नहीं पहुंचा होगा। इन दोनों ने उस डेढ़ घंटे में बिहार की घटना पर कुछ नहीं बोला। अब आप बहुत लोग कहेंगे कि नहीं उस पर तो है ही नहीं, वो वो उनका आ, मतलब विषय नहीं था उस पर बात करने का, मान लेते हैं। ravish kumar के प्रोफाइल पे आप जाइए, उनका जो पेज है रवीश का पेज फेसबुक पे, वहाँ पे जब आप जाएंगे तो एक भी शब्द बिहार के ऊपर है ही नहीं। ये जो ट्रेजेडी हुई है अभी, उन्होंने भोजपुरी में भी एक चैनल लॉन्च किया है, भोजपुरी में भी बोल रहे थे, उसमें भी शिक्षा और तमाम तरह की बातें कर रहे थे, उसमें भी वो सब नहीं है। उसी पेज पर आप देखेंगे कि रवीश ने एक कटिंग, एक लिंक शेयर किया है कि भाजयुमो के, भाजपा जनता युवा मोर्चा जो भाजपा का यूथ वाला है, उसके दो कार्यकर्ता जो है मोबाइल चोरी करते हुए पकड़े गए, ऐसा आरोप है उनके ऊपर। साबित हुआ नहीं हुआ मुझे नहीं पता, मान लेते हैं कि है। उसको उन्होंने लिखा है कि ये क्या चरित्र देते हैं ये भाजपा वाले कि ये लोग उनके कार्यकर्ता चोरी कर रहे हैं। बिहार में 200 लोग मर गए, वो क्यों मरे, प्रशासन क्या कर रहा था, शराब जब बंद है वहाँ क्यों बन रही थी, इस पर रवीश ने एक शब्द नहीं लिखा है। लेकिन भाजयुमो वाले ने वो मोबाइल चोरी में उसका नाम आया है तो उसके कारण भाजपा पूरी, मतलब भाजपा मोदी और पता नहीं क्या, पूरी विचारधारा को ये एक दायरे में समेटने की कोशिश कर रहे हैं। एक लोकपत्र संभाग ये चलाते थे, कोरोना के ही टाइम में इनका चालू हुआ था कि जो लोग लिखा करते थे उनको, तो जब तक नीतीश भाजपा के साथ थे तब तक इन्हें बहुत चिट्ठियां आती थी, और जो ही नीतीश भाजपा से अलग होते हैं वो चिट्ठी आनी बंद हो जाती है। बिहार पे आप जाके देख लीजिए कि बिहार पे इसने कितना लिखा है, फिर बंगाल आता है उस पर कितना लिखा है। मतलब जहाँ जहाँ एक्चुअल में नरसंहार हो रहे हैं, लोग मर रहे हैं, जहां स्टेट इन्वॉल्व है वहां पे ये कुछ बात नहीं करता। ये बात मैं सिर्फ इसलिए बताना चाह रहा हूँ कि आगे जो हम बात करने जा रहे हैं, जिसमें रवीश ने स्वयं को मर्यादा पुरुषोत्तम राम का अगला अवतार बताने की चेष्टा की है, और वही नहीं मतलब वो भगवान कृष्ण भी बन जाएंगे, वामन अवतार और सारे अवतार जो है, कल्कि वल्कि भी अपने आप को ये क्लेम कर देता थोड़ी देर में, जिस तरह से ये जा रहा था कि इसको नीचे लाने के लिए कितने हज़ार करोड़ खर्च किए गए, क्या क्या योजना बनाएगी, वो सब हम क्लिप्स में सुनेंगे। लेकिन उसी ढकोसलेवादी व्यक्ति के बारे में यह भी जानना आवश्यक है। मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि तुमने यूट्यूब पर शो क्यों नहीं किया, फलाना क्यों नहीं, नहीं नहीं, तुम जिस इंटेंसिटी से लिखते हो कि सड़क टूटी हुई है, रुपया गिर रहा है, जिसका बहुत ही जो टेक्निकल विषय है, जिस जिसके बारे में समझ सा, सामान्य जनता को नहीं होता, उस पर भी तुम लिखते हो। तो भाई ये 200 लोग जो मर गए हैं और तुम्हारे क्षेत्र के हैं, भोजपुरी बोलने वाले बेल्ट के हैं, उनके लिए तुम्हारे पास श्रद्धांजलि के भी शब्द नहीं, आलोचना तो दूर की बात है, जिसके बारे में तुम बोल रहे हो कि सरकार की आलोचना तो मैं ही अकेला कर रहा हूँ और कोई कर ही नहीं रहा है। दो शब्द नहीं है तुम्हारे पास जो ये डेथ्स हुई हैं दो दो सौ और उसको किस तरह से दबाया जा रहा है, और बिहार में प्रेस फ्रीडम कितना है इस पे तुमने तो कुछ नहीं बोला है। आगे इसने बोला है कि निन्यानवे दशमलव नौ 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 नौ, पता नहीं जितना नौ मुंह में आया उतने बार बोल दिया कि उतना परसेंट तो आलोचना कर ही नहीं पा रहा है, सब मोदी के फेवर में ही है। तुम किसके फेवर में हो यहाँ पे? दो सौ लोग मर जाते हैं और आपको खबर नहीं होती, आप आप एक लाइन लिख नहीं पाते। अब मैं धीरे धीरे आपको एक एक क्लिप दिखाता जाऊंगा और हो सकता है ये क्लिप जो है दोनों इंटरव्यू के आगे पीछे करके मैं दिखाऊंगा। ऐसा नहीं है कि पहले Ajit Anjum वाला फिर Karan Thapar वाला होगा। एक विषय से संबंधित इन्होंने जहाँ जहाँ जो जो बोला है वो क्लिप्स मैं आपको दिखाऊंगा और उस पर हम चर्चा करेंगे। कुछ ये क्लिप्स देखिए इस विषय पर है कि इनको जब तथाकथित तौर पे एक साजिश रची गई और कैसे जो है दो बड़े मतलब godi seth को बहुत बड़े व्यक्ति ने कॉल किया कि तुम ऐसे करो ऐसे करो, खरीद लो इसको, खरीद नहीं पाए तो जो है दुकान को ही खरीद लिया, मेरा घोंसला टूट गया फलाना ढिमका, तो उसको लेकर
किसी बड़े godi seth ने वो पैराशूट काट दिया। तो अब मैं आसमान में ही हूँ, ज़मीन पर अभी नहीं गिरा हूँ, गिर भी सकता हूँ, कुछ पता नहीं है, इतनी बड़ी बड़ी ताकतें हैं और हवा में तैर रहा हूँ। तो एक तरह से ऐसा लगता है कभी उदास हो जाते हैं, आ, कभी आंसू भी छलक जाते हैं कि अभी मेरे पास कोई काम नहीं है।
इसमें देखिए, इन्होंने कहा कि मैं पैराशूट लगा के कूद रहा था और मेरा पैराशूट ही काट दिया गया और godi seth ने मुझे बेरोजगार कर दिया, अब कोई काम नहीं है, मैं समझ नहीं पाता कि क्या करूँगा आगे। साथ ही इन्होंने Karan Thapar वाले क्लिप में बोला है कि तयशुदा ढंग से मुझे हटाया गया है, कि एक प्लान चल रहा था कि इसको कैसे हटाया जाए, कॉन्स्पिरेसी चल रही थी। फिर आगे वो बोलते हैं, Ajit Anjum को बोलते हैं कि बोझ रहेगा और पेट पर लात मारी है आपने, दो नंबरी बिजनेस करने वाले, तीन नंबरी बिजनेस करने वाले।
कि आपने ये जो किया है और जो होने दिया है, तो ये आपकी अंतरात्मा पे बोझ बन के रहेगा, इतनी आसानी से नहीं जाएगा अजीत जी।
एक बात जो आपने कही।
निस्वार्थ बड़े बहुत ज़माना लगाया इसको काम करने में, सुबह शाम जला हूँ तपा हूँ, और उसके पेट पे लात मारी है आपने। ये बड़ी बड़ी अंग्रेजी बिजनेस प्लान, फर्जी दो नंबरी बिजनेस दुनिया का, तीन नंबरी बिजनेस, ये ज्ञान ये भाषा मेरे सामने मत लगाइएगा।
इन तीनों बिंदुओं पर मैं थोड़ी देर चर्चा करना चाहूँगा कि इस देश में, इस विश्व में हज़ारों लोग हैं ऐसे जिनकी नौकरी जाती है, लगती है, जाती है, लगती है, लगते रहती है। ऐसा क्या था एनडीटीवी में जो एक बिजनेस है जिसको हर लीगल तरीके से जो भी इन्वेस्ट कर रहा है व्यक्ति, वो उसको उसमें इन्वेस्ट करता है, उसका कुछ विजन है, विजन नहीं भी है वो खरीद के बेच दे, बंद कर दे, कुछ भी कर दे, उससे ये कैसे साबित हो जाता है कि तुम्हारा पैराशूट किसी ने काट दिया और तुम्हारे पेट पर लात मार दी? ये तो मतलब वही बात हो गई कि जब आप आपसे जो ऑर्गेनाइज्ड भीख मांगने वाले आपको जब मिलते हैं रेड लाइट पे, आपसे वो मांगेंगे, अगर आप नहीं देंगे तो वो आपको चार गाली सुना के चले जाएंगे। ये तो वही हो रहा है यहाँ पे कि तुम्हें ऐसा नहीं है कि तुम बड़ा महान काम कर रहे थे, पूरी मानवता जो है तुम पता नहीं रॉकेट वहाँ पे बना रहे थे और अब कैसे मार्स पे जा पाएंगे हम लोग और बीच से निकाल गया तो है, तुम कुछ नहीं कर रहे थे, तुम क्या कर रहे थे वह तुम्हारे चैनल की व्यूअरशिप उससे साबित हो जाती है, कितने लोग तुम्हें देखा करते थे। और अगर मतलब ये बताओ ना कि प्रणय रॉय, राधिका रॉय ने क्यों, उन्होंने क्यों इस्तीफा दिया? वो चलाते रहते, तुम पब्लिक फंड जुटाते और कहते तुम्हारे बैकर्स बहुत ज़्यादा, भाई वेटिकन वेटिकन से बहुत लोगों को फंड मिल रहा है, तो तुम्हारे जैसे लोग को जो तुम स्वयं क्लेम कर रहे हो कि मोदी के खिलाफ और कोई बोलता ही नहीं, मैं ही बोलता हूँ, तो तुम्हें फंड की कमी पड़ गई थी क्या? मंगवा लेते भाई फंड। ये तो एक तरह से बिजनेस डिसीजन तो प्रणय रॉय और राधिका रॉय का भी था कि उन्हें भी लगा कि ये कहीं जाता नहीं दिख रहा है, मैं एग्जिट ले लेता हूँ, मुझे कहीं से पैसे मिलेंगे। तुम उनको गाली दो ना भाई कि वो बिक गए। अडानी ने ऐसा, वो खरीदने के लिए कोई बेचेगा तब तो खरीदेगा, कि वो एक दिन आया और टेबल पे रखा होता है एनडीटीवी उठा के जेब में रख के चला गया, ऐसा तो हुआ नहीं है। और तयशुदा ढंग से अपने आप को इतना अधिक महत्व देना कि भाई पता नहीं तुम कौन हो, जैसे तुमसे ज़्यादा ना कोई ऐड ला रहा था चैनल में, तुमसे ज़्यादा ना कोई आ, मतलब व्यूअरशिप ला रहा था चैनल में, तुमसे ज़्यादा ना कोई इम्पैक्ट क्रिएट कर रहा था कि तुम्हें जो है एकदम, ये हर चीज़ में कॉन्स्पिरेसी देखने वाले लोग उसी ब्रीड का है। और आप देखिए इसका शिफ्ट देखिए, इस्तीफा स्वयं इसने दिया है, किसी ने इसको निकाला नहीं। स्वयं इसने Ajit Anjum वाले इंटरव्यू में क्लेम किया है कि कोविड के समय से ही मुझे स्थिति का अंदाज़ा हो गया था कि क्या होने वाला है, कोई तो है जो कुछ खरीदने वाला है, तो मैंने ऑफिस जाना बंद कर दिया। तो तुम एक तरह से अपनी जिम्मेदारी से तो भाग रहे थे ना, तुम्हें फील्ड में होना चाहिए था। और इंटरनल लोगों ने बताया है कि भाई आप स्वयं कोविड के टाइम में रूम में बंद थे और जो जूनियर रिपोर्टर थे उसको किस तरह से दौड़ा रहे थे, भगा रहे थे। उनके जान की कोई कीमत नहीं, तुम्हारे जान की बहुत कीमत है। अब उसको तुम ऐसे खेल रहे हो जो मतलब डरपोक होकर घर से बाहर नहीं निकलना चाह रहा था जो आदमी, अब उसको घुमा के मतलब रेट्रोस्पेक्टिवली बता रहा है कि नहीं मुझे पता चल पता चल गया था तो अंतरात्मा की आवाज़ सुनकर तभी छोड़ देते। तुमने उस दिन की प्रतीक्षा क्यों की कि जब अडानी करेगा अनाउंस तब मैं उस दिन जो है त्यागपत्र दूंगा? पता तुम्हें चल गया था, मूव्स बन रहे थे तो आप बोल देते। तो फिर ये सब की तयशुदा तरीके से जो है मुझे हटाया गया, प्लानिंग की गई। जैसे ravish kumar ना हुए जेम्स बॉन्ड हो गए कि ये जो है रियो डी जेनेरो में जाएंगे तो फिर वहाँ पे एक लाल गुलाब लेके आदमी वहाँ पे खड़ा मिलेगा और लाल गुलाब वाले से पता नहीं सीआईए वाले ने उसको हटा के लाल गुलाब में बम लगा दिया और रवि साथ में लेगा बम जो है फूट जाएगा। मतलब इतना इलेबोरेट प्लान तुमको निकालने के लिए कोई क्यों करेगा भाई?
एक बार खरीदेगा, लात मार के बाहर निकालेगा, उसको जिसकी इच्छा होगी, जिसको उसको रखना होगा रखेगा। और इसमें कुछ भी अवैध नहीं है, ना ही अनैतिक है। जो तुम ये नैतिकता का दंभ भर रहे हो ना कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए, क्यों? तुम ऐसा क्या वैल्यू लेकर आ रहे थे जो तुम्हें नहीं हटाया जाता या तुम्हें अनंत काल तक जो है प्रोफेसर एमेरिटस बना के छोड़ देता कि नहीं भाई रवीश जी अपने घर से ही जो कर रहे हैं करने दीजिए और ये ऐसे ही चलता रहेगा। प्रश्न पूछना है राधिका रॉय, प्रणय रॉय से पूछो, जिनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेज हैं, जिनके ऊपर सैकड़ों करोड़ों के इनकम को छुपाने के चार्जेज लगे हुए हैं। आईटीएटी ने उनके खिलाफ क्या बोला? इस सब पे तो, वो भी तो godi seth हुए ना। तुम तो बाकी सबको godi seth बोल रहे हो, वो भी तो godi seth ही थे। नहीं नहीं, वही हो गया कि तो ਤੁਹਾਡਾ कुत्ता कुत्ता मेरा कुत्ता टॉमी वाली बात। इन्होंने आगे बोला कि बोझ रहेगा उनके ऊपर जो जिसने हमें निकाला। क्यों क्यों बोझ रहेगा भाई? ये गिल्ट ट्रिप पे क्यों भेज रहे हो किसी को? उसके लिए है एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें से किसी को निकालने बोझ। अब क्या ट्विटर ने आधे लोगों को निकाल दिया, वो वो क्या एलॉन मस्क अपने गले में पत्थर बांधे घूम रहा है कि नहीं नहीं बहुत बोझ हो गया, बहुत लोगों को निकाल दिया। फेसबुक ने हज़ारों लोगों को निकाला है, गूगल कर रही है छटनी, कई कंपनियां धीरे धीरे करके छटनी, वो तो सब क्या गले में बोझ लेके घूम रहे हैं। ये तो वही बात हुई ना कि अपने आप को इतना अधिक इम्पोर्टेंस दे देना कि उनको रात में नींद नहीं आ रही होगी। जैसे कि उनके रूम में गोप्रो कैमरा लगा दिया है जो लेता रहता है हर एक सेकंड पे एक फ़ोटो और जो है चल रहा है और तुम्हारे पास वो आ रहा है डेटा कि देखो उसको नींद नहीं आ रही। अडानी को तो अब नींद नहीं आ रही होगी कि रवीश को हटा दिया, आय हाय हाय कितनी कितनी गलत बात हो गई। उसके बाद इसी संदर्भ में मैं कुछ और क्लिप्स दिखाना चाहूँगा आपको।
और ये एक बहुत स्ट्रांग पॉइंट है भी। आ, मैं भी मानता हूं कि मुझे हटाने के लिए ये सारा खेल रचा गया, तो आप खरीद नहीं सके तो हटा दिया। तो मुझे लगता है कि मुझे बेरोजगार करने के लिए हजारों करोड़ रुपए के दांव खेले गए हैं, कि हजारों करोड़ रुपए खर्च किए गए कि मुझसे किसी तरह से मुक्ति पालो, इसको बाहर कर दो।
यहाँ पे देखिए ये बोल रहे हैं, Karan Thapar को दिए गए इंटरव्यू में इन्होंने बोला है कि मुझे हटाने के लिए एक खेल रचा गया, जो पहले मैं बात कर रहा हूँ उसी संबद्ध है। और उसके बाद की खरीद नहीं सके तो हटा दिया, मुझे बेरोजगार करने के लिए हज़ारों करोड़ों का दाव खेला गया। और तीसरा जो है उसी से फिर मतलब सेम लाइन पे है कि हज़ारों करोड़ खर्च किए गए कि मुझसे किसी तरह मुक्ति पालें, इसे बाहर कर दिया जाए।
अब देखिए, ये जो तीन क्लिप्स आपने देखे हैं Karan Thapar के, खरीद नहीं सकते, इसका क्या तात्पर्य है? इसका तात्पर्य इनका ये था कि उनका ज़मीर नहीं खरीद सकते तो हटा दिया। आपको हटाया नहीं, आपने इस्तीफ़ा दिया है और इस्तीफ़ा बहुत लेट से आपने दिया है। आपने घर बैठे जो आपकी सैलरी लेनी थी लिया, एनडीटीवी में हो सकता है आपका कुछ स्टेक हो, वो हो, वो सारा आपने कर दिया और उसके बाद पूरे सुनियोजित ढंग से आप हटे हैं। आपको हटाया नहीं गया, आपने अपना भविष्य सुरक्षित किया, आपने देखा, नाप तौल की रह सकते हैं नहीं रह सकते हैं, रहे तो कितना रहें, कैसे करें, क्या करें। इतने के बाद जो है आप हटे और उसके बाद फिर आप जो है बोले जा रहे हैं कि भाई मुझे हटाने के लिए मतलब हज़ारों करोड़ों का दाव खेला गया। आपसे मुक्ति पाना मतलब किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के हेड के लिए या जो उसमें एक मेजॉरिटी स्टेक या उसका इन्फ्लुएंस होता है, उसके लिए उसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, उसको सिर्फ बोलना होता है इसको हटा दो, बात ख़त्म है। वो इतना लोड नहीं लेता। और अडानी एनडीटीवी जैसी संस्थाएं 50 खरीद कर बेच सकता है, वो इतना बड़ा बिजनेसमैन है और उसका पहला मीडिया एक्विजिशन ये नहीं है। हर उद्योगपति जो है मीडिया में पैसे लगाता है, वो क्यों लगाता है वो एक अलग चर्चा का विषय है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि तुमसे मुक्ति पाने के लिए उसने इतना मतलब किया। नहीं भाई, ऐसे नहीं होता है। तुम क्या कर रहे थे? एक मिनट, रवीश, रवीश को समझा जाए कि रवीश की, रवीश के जाने से मुझे लगता है भाजपा को घाटा हुआ, हानि हुई है, क्षति पहुंची है। चाहे रवीश हों, राहुल हों, राजदीप सरदेसाई हों, राहुल कंवल हों, राहुल जो पहले मैंने बोला था, राहुल गांधी मैंने बोला था, इन लोगों का होना अत्यावश्यक है भाजपा के आगे बढ़ने के लिए। रवीश का एनडीटीवी में रहना भाजपा के लिए बहुत आवश्यक है। भाजपा कभी भी अगर वो एक सुनियोजित ढंग से चलती है तो कभी नहीं चाहेगी कि रवि रवीश को हटाने के लिए भाजपा के पास कई अवसर आए, एनडीटीवी को बंद तक करने के कई अवसर, किया क्या? नहीं किया, क्योंकि वो जानते हैं कि एक संस्था का जो इतना विशियस कैंपेन्स चला रहा है, जो इतनी नकारात्मकता फैला रहा है, उसका होना आवश्यक है ताकि लोगों को पता चले कि जिस विचारधारा के युद्ध में हम लोग फंसे हुए हैं अभी, उसमें किस किस तरह के हथकंडे अपनाए जाते हैं और कौन कौन से वो विषय हैं जिनको उठाया जाता है और किस किस तरीके से भारत की छवि, हिंदुओं की छवि, समाज की छवि, चुने हुए नेताओं की छवि, उसको धूमिल करने के लिए उस पर किस तरह के आरोप प्रत्यारोप का एक एक पूरा दौर चलता है। इस कारण से रवीश का होना वहां पर आवश्यक था। पठानकोट मामले में एनडीटीवी ने क्या किया, इतनी घटिया रिपोर्टिंग, उसके बाद भी भाजपा सरकार ने एक दिन का बैन लगाया, वो भी इन्फोर्स नहीं कर पाई। तो तुम जो ये बोल रहे हो कि मुझे हटाने के लिए साजिश रची गई, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो सोच समझ सकता हो, जो दूरगामी सोच रखता हो, दूरदृष्टि वाला व्यक्ति हो, वो कभी नहीं चाहेगा कि भाजपा के उत्थान के लिए रवीश को हटा दिया जाए। नहीं, रवीश का रहना आवश्यक है। जो दिन रात भाजपा को गालियां देता रहे, उसका होना आवश्यक है। उसके होने से ऐसी पार्टियों को फायदा होता है। इसीलिए ऐसी पार्टियों के छुटभैये नेता रवीश के ऊपर ट्वीट और ये सब करते रहेंगे। बड़े नेता कभी कुछ नहीं लिखते, कभी कुछ नहीं बोलते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि ये एक नेसेसरी चीज़ है, अत्यावश्यक चीज़ है कि इसको रहने दो। इसके रहने से वो लोग जो डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, वो लोग देखते हैं कि यार मतलब क्या है कि सड़क बन रही है, मैं जिस सड़क पे चल रहा हूँ, आता जाता हूँ, मुझे बनती दिखती है, इस आदमी को सड़क नहीं दिखती। बिजली हर तरफ आ गई, इस आदमी को तीन गांव दिखते हैं जहाँ पे बिजली के पोल नहीं है। क्या समस्या है इस व्यक्ति में? इस कारण से रवीश का होना आवश्यक है। अगला क्लिप मैं चाहूँगा कि आप देखें, जहाँ पे ये फिर से छोटी बात को कितना बड़ा बनाकर दिखाना चाह रहे हैं। ये देखिए,
इतने डर गए हैं ये सारे कि मेरे नाम से इतना खौफ क्यों है? क्या मैं दो हजार रुपए का कॉलम नहीं लिख सकता किसी हिंदी के बड़े अखबार में? तो आप एक पत्रकार को बेरोजगार करने के लिए कितने करोड़ खर्च कर रहे हैं और वो दो हजार रुपए ना कमा सके, इसके लिए आप चाले चल रहे हैं, इसके लिए आप एक माहौल बना रहे हैं।
यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि हिंदी अखबार वाले जो है दो हज़ार रुपये तक का कॉलम तक नहीं लिखते, इतना खौफ है उनके भीतर। भाई तो आपके पास तो अभी भी है ना व्यक्ति के माध्यम। आप मतलब क्या चाह रहे हैं कि आ, आप आप इस बात के लिए ब्लेम कर रहे हैं कि आपको हिंदी के अखबार नहीं दे रहे तो उसमें मोदी का है। क्या मोदी के खिलाफ अखबारों में बात नहीं छपती? हिंदी के अखबार में नहीं है तो आप तो क्लेम कर रहे थे, आपने जो इस्तीफे वाला वीडियो बनाया उसमें तो आपने बोला है कि आप जिस भाषा को नहीं जानते समझते, आपके व्यूअर्स ने उसके लिए ट्रांसलेट कर दिया, तो आप अंग्रेज़ी अखबारों में डालिए ना। आप तो इतनों का द हिंदू में आपका लेख छप सकता है, इंडियन एक्सप्रेस में छप सकता है, हिंदुस्तान टाइम्स में छप सकता है, बिजनेस स्टैंडर्ड में छप सकता है, फिनेंशियल टाइम्स में छप सकता है। तो आप अंग्रेजी में लिखिए, हिंदी में तो आपके फेसबुक पेज पे जितनी व्यूअरशिप आती है उतनी तो ऐसे सर्कुलेशन अखबारों का नहीं है उस हिसाब का। आप तो दिन में 18 पोस्ट एक समय में लिखा करते थे। तो फिर हर चीज़ का ब्लेम, अब कल को जो है आपको जुलाब लग गए, आपको लूज मोशंस होने लगेंगे, तब आप कहेंगे कि ये खौफ है मोदी का जो मेरे घर के आसपास इस तरह की हवा बना दी कि मुझे लूज मोशंस हो रहे हैं। हर चीज़ को सीधे मोदी से जोड़कर देखना ये बताता है कि एक तरह से मानसिक रूप से आ, कुछ तो समस्या हो गई है रवीश में, क्योंकि आप वही इस्तीफे वाले वीडियो को अगर आप देखेंगे तो उस दिन का वीडियो और उसके बाद जो ये दो इंटरव्यू आए हैं और संभवतः आने वाले दिनों में ये और भी इंटरव्यू देंगे, ये अचानक से इनको अब ये अडानी को और मोदी को लगातार टारगेट करने लगे हैं। टारगेट इन द सेंस कि देखो मेरी तो नौकरी चली गई। अब हो सकता है कि रवीश अपने लिए फंडिंग खोज रहे हों, क्योंकि सुशांत शायद थे जब उन्होंने एनडीटीवी छोड़ा था तब उन्होंने बताया था कि रवीश की सैलरी कितनी है और अच्छी खासी सैलरी थी। तो जब वो सैलरी अचानक से चली जाती तो यूट्यूब को लेकर इन्हें बताया होगा किसी ने कि भाई आप यूट्यूब करेंगे तो ये होगा, जब आप भविष्य की प्लानिंग कर रहे थे। लेकिन क्या होता है कि यूट्यूब पे आपको रेगुलरली डालना होता है कंटेंट। अगर आप रेगुलरली डाल रहे हैं और उसके बाद हमने यह भी देखा कि आपके वीडियो का जो व्यूअरशिप है वो धीरे धीरे नीचे जा रहा है, तो वहाँ पर भी सस्टेन नहीं कर पा रहे। तो हो सकता है कि इस तरह की बात करना एक तरह से इनको लगा कि अब हम विक्टिम अगर बनेंगे, जो पहले नहीं बन रहे थे, पहले क्रांतिकारी बन रहे थे, पहले हर जगह बोल रहे थे कि हाँ वो मुझे नहीं खरीद सके, मैंने जो है इस्तीफ़ा दे दिया। अब बोल रहे हैं कि मुझे साजिश के तहत हटाया गया है और अब यहाँ तक बोल रहे हैं कि मुझे दो हज़ार रुपये जो मिलते एक आर्टिकल लिखने के किसी हिंदी अखबार में, वो भी खौफ का माहौल ऐसा है कि वो भी मुझे नहीं मिल रहा है। तो मुझे लग रहा है कि रवीश को फंडिंग चाहिए कि भाई मेरी स्थिति उस तरह की नहीं है, मुझे पैसे दो। तो इस कारण वो जो है ये ये विक्टिम कार्ड जो है ये खेल रहे हैं। अब जो है यहीं पे थोड़ा सा और ये Ajit Anjum वाला इंटरव्यू था, उसमें एकदम भावुक होकर ये पूछते हैं, ये देखिए आप।
भाई मैं भारत माता से मैं अकेले में तो बात कर सकता हूँ ना।
क्या पूछोगे?
मैं पूछेंगे ना कि मेरे लिए क्यों नहीं जगह है तुम्हारे आंचल में? क्या कोई सेठ तुम्हारी जमीन खरीद सकता है? क्या कोई सेठ तुमसे बड़ा हो सकता है? पूछूंगा। वो माँ है, मैं उससे कुछ पूछ सकता हूँ।
अब यहाँ पे ये बन गए हैं अब्दुल के बाप, जो शोले में थे, कि एक दिन पूछूंगा उस खुदा से कि मुझे दो और बेटे क्यों नहीं दिए जो मैं शहीद कर देता, देश पे कुर्बान कर देता। यहाँ पे बोल रहे हैं एक दिन भारत माता से पूछूंगा कि क्या तुम्हारे आंचल में मेरे लिए कोई जगह नहीं। भाई तुम्हें कहाँ नेपाल भेज दिया किसी ने? यहीं पर हो भाई रवीश, यहीं पर हो, उसी घर में हो, उसी सड़क पे जा रहे हो जो भारत माता का ही है, जो गडकरी जी ने बनवाया एक्सप्रेस वे, उसी पे अपनी गाड़ी चला रहे होगे। तो ये कहाँ, मतलब ये इस तरह की बातें मुझे लगा एक जगह तो इन्होंने, जो मैंने आपको शुरू में बोला कि मेरे पेट पे लात मार दिया और ये वो, वही बात रेड लाइट पर जो भीख मांगते हैं उसकी वाली बात पे दोबारा कि भाई ये ये क्या कर रहे हो यार, अपने आप को कितना दीनहीन बताओगे यार। तुमने सत्ताईस साल काम किया एनडीटीवी में, अच्छी खासी सैलरी मिलती है, तुम एक अच्छी लाइफस्टाइल जीते हो। जब मैं एक अच्छी लाइफस्टाइल जी रहा हूँ तो तुम क्यों नहीं जी रहे होगे यार सत्ताईस साल से, और तुम अपने आप को ऐसे दीनहीन बता रहे। भारत माता से पूछूंगा कि उसके आंचल में जगह, बिल्कुल जगह है रवि, सबके लिए जगह है, आपके लिए भले उस आंचल पे आप मूत्र विसर्जन कर रहे हो, लेकिन आपके लिए भी भारत माता के आंचल में जगह है। भारत माता ने विष्ठा करने वाले तक को जगह दे रखी है। बहुत लोग हैं, भारत माता का कुछ नहीं बिगड़ता, उनका आंचल बहुत विशाल है। और उनका आंचल जो वही है ना कि ये सब आप मूत्र त्याग करते रहो, उनको फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ऐसे बच्चे उनके पैदा होते हैं, मरते हैं, ये कई बार होता है। इसलिए सब क्या यार, मतलब भारत माता के आंचल भारत माता से पूछूंगा यार। अब देखिए ये वाला क्लिप मैं दिखाना चाहूँगा, ये सुनिए।
लेकिन godi seth एक अवधारणा है, जैसे godi media एक अवधारणा है, और इन काली मर्सिडीज महंगी खूबसूरत गाड़ियों पर घूमने वाले लोगों को मैं चाहता हूं कि भारत की जनता लोकतंत्र के हत्यारे के रूप में पहचाने।
अब ये यहाँ पर वही जो अभी तक अडानी को टारगेट कर रहे थे कि godi seth, और इन्होंने एक मतलब रवीश की एक बात तो आपको माननी पड़ेगी कि इनका एक फैसिनेशन है कि मैं कुछ वैसा करूं जो इन्वेंटर ये बनना चाहते हैं, आविष्कारक। अब अब मैं फिर मुझे याद आता है कि शौर्य फिल्म आपको याद होगा जिसमें राहुल बोस से के के मेनन का पहली बार जब इनकाउंटर होता है तब वो अपने जो साथी कर्नल थे, लेफ्टिनेंट कर्नल, उसको बोलते हैं कि ए, कुछ लोग होते हैं जो शेर का शिकार करते हैं और कुछ लोग जो होते हैं वो शेर की, सोए हुए शेर की या मरे हुए शेर की दुम काट लेते हैं और उसके साथ फ़ोटो खिंचाकर हीरो बनते हैं। तो यहाँ पर रवीश का वही है कि ये अपने आप को कुछ ऐसा करते दिखाना चाहते हैं जो कालजयी हो, जिसे याद रखा जा सके। तो ये godi media, godi seth, फिर डर का माहौल, आपातकाल आ गया, माइमिंग वाला शो जो था इनका, माइम आर्ट वाला वो वाला शो, उसकी भी चर्चा इन्होंने की है उसमें कि किस तरह से कैसे करके वो आगे हम चर्चा करेंगे। उसके बाद फिर और भी चीज़ें हैं जिसमें रवीश ने नए शब्दों को गढ़ने के लिए पूरा जी जान लगा दिया कि वो कैसे मेन स्ट्रीम हो। और मेन स्ट्रीम कोई चीज़, अब जैसे आप कोई चीज़ बनाते हैं, जब हम ही ये वीडियो शूट कर रहे हैं तो कई बार आपकी इच्छा होगी मन में कि नहीं इस तरह से किया जाए, ये वाला पार्ट काट के अगर हम आरंभ में डाल देंगे तो एकदम वायरल हो जाएगा। वायरल वैसे नहीं होता। वायरल होने का मतलब कुछ भी वायरल होता है, वो सॉल्ट बे जो है वो नमक ऐसे चीट रहा है वो वायरल हो रहा है, लड़कियां जो है वो एक पर्टिकुलर गाने पे नाच रही है जो कच्चा बादाम वायरल हो रहा है। वायरल कुछ भी हो सकता है और उसकी सर्वसुलभ सर्वग्राह्यता होती है, एवरीबडी मतलब वाइड एक्सेप्टेंस उसकी होती है। यहाँ पर रवीश के godi media, godi seth की एक्सेप्टेंस सिर्फ उनके व्हाट्सएप ग्रुप के चाटुकारों की है या उनके पेज पे जो लोग आते हैं, तो उसको आप नहीं कह सकते हैं कि ये जो है। तो उसी में ये खैर आगे इसमें इन्होंने बोला है कि इन गोदी सेठों को जनता लोकतंत्र के हत्यारों के रूप में पहचाने, वो ऐसा चाहते हैं। रवीश जी, आपकी जनता में इतनी पैठ नहीं है, भले आपको ऐसा कन्फ्यूजन है, बहुत लोग आपको ऐसा विश्वास भी दिलाते होंगे, लेकिन जनता में अगर आपकी पैठ होती तो आपके चैनल की टीआरपी इस तरह की नहीं होती। और स्वयं को मतलब झेपते हुए यह लिखना कि मैं ज़ीरो टीआरपी वाला एंकर हूँ, वो आपका सत्य है और ये कोई अचीवमेंट नहीं है ज़ीरो टीआरपी वाला एंकर होना, खास करके तब जब आप एक बिजनेसमैन के लिए काम कर रहे हो। आपकी लोकप्रियता का एक आंकड़ा टीआरपी होता है। आप भले ये बोलते रहें, और आगे इन्होंने बोला है कि यूपी के एक व्यक्ति मुझे बता रहे थे जानकार कि आ, मेरा तो पहले जब तक आ, मैं था एनडीटीवी में, तब तक तो उस कैब केबल में मेरा एनडीटीवी आता ही नहीं था, और जिस दिन मैंने त्यागपत्र दिया उसके अगले दिन से वो आने लगा है। तो ये ये कुछ वैसा ही है जैसे कौशिक बसु टाइप के लोग जो है ना, वो अपनी बात जो है वो कैब ड्राइवर से कहलवा लेते हैं, जिनका पूरा जीवन लगता है कैब में ही जा रहे हैं। कि मैं न्यूयॉर्क के कैब में जा रहा था तो कैब ड्राइवर से मेरी बात हुई, उसने मोदी के बारे में ये कह दिया। मैं ये लंदन में कैब में जा रहा था तो कैब ड्राइवर ने मुझे आईएमएफ के बारे में, वर्ल्ड बैंक के बारे में बताया कि इंडिया कैसा कर रहा है। तो सब चीज़ घुमा फिरा के आप जो है दूसरों के माध्यम से अपने दिल की बातें जो है वो कहना चाहते हैं। तो इन सेठों को लोकतंत्र के हत्यारों के रूप में नहीं देखा जाएगा रवीश जी। लोकतंत्र के असली हत्यारे आप जैसे लोग हैं। लोकतंत्र की हत्या आप लोगों ने की, क्योंकि उद्योगपति लोकतंत्र के किसी भी स्तंभ में डायरेक्टली प्रत्यक्ष रूप से नहीं आता, मीडिया आता है, फोर्थ स्टेट बोला जाता है उसको, चौथा स्तंभ, भले कितना खोखला हो चुका है, जर्जर हो चुका है, लेकिन है तो स्तंभ। और उसको खड़ा रखने के लिए आपने क्या किया? तो एक तरह से लोकतंत्र का वास्तविक हत्यारा कोई है तो आप और आपके जैसे बिके हुए एंकर्स हैं, और ये दोनों तरह के हैं। मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि नहीं फलाना टीवी जो है बड़ा अच्छा काम कर रहा है, नहीं नहीं, जो भी एक पक्ष पकड़कर खड़ा है और जो सरकार के हर नीतियों की आलोचना कर रहा है या हर नीति की मतलब बड़ाई कर रहा है, दोनों से मुझे समस्या है। और इस मामले में आप पहले वाले खेमे में हैं कि आपको सरकार में आज तक कुछ अच्छा लगा ही नहीं, कुछ अच्छा दिखा ही नहीं, और उसको जस्टिफाई करने के लिए आपने एक नया चीज़ गढ़ दिया कि नहीं, मीडिया का तो काम ही आलोचना करना। और इस पर मैं कई बार बोल चुका हूँ कि ये फर्जी की बातें हैं कि मीडिया का काम ही आलोचना करना। अब अब Karan Thapar के इंटरव्यू से दो क्लिप्स मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए।
जेब में नोट होना और जिगर में दम होना, दोनों में बड़ा फर्क होता है। इसीलिए मैंने इस्तीफा दे दिया। उनके पैसों की कोई कीमत नहीं है, उसमें ताकत जरूर है पर उन पैसों में कोई कीमत नहीं है। अगर कीमत होती तो मुझे खरीद लेते।
अब यहाँ पर इन्होंने अडानी के पैसों के बारे में बात की कि जेब में नोट होना और जिगर में दम होना, दोनों में फ़र्क होता है, इसलिए मैंने इस्तीफ़ा दे दिया। तो इन्होंने कहा कि इनके जिगर में, जहाँ भी जिगर है इनका, उसमें बहुत ज़्यादा दम था, इसलिए इन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। तो जब दम था जिगर में तो अब रो काहे रहे हो? अब रो भी नहीं रहे हो, बिलख रहे हो, बिलबिला रहे हो, गिड़गिड़ा रहे हो एक तरह से, और अपने आप को पीड़ित बताकर। भाई जिगर में जिसके दम होता है ना, इस्तीफा देता है, बात खत्म, उसके बाद में चर्चा नहीं करता है। तुम्हारी तरह तड़पता बिलखता नहीं है।
तुमने अपना जो भी, मुझे जिस दिन इस्तीफ़ा दिया था रवीश ने, उसी दिन मैंने वीडियो, उसके एक दिन पहले मैंने अडानी ने जिस दिन ख़रीदा था और प्रणय रॉय, राधिका रॉय ने जिस दिन इस्तीफ़ा, उसी दिन मैंने वीडियो बनाया था और उसमें मैंने बोला था कि अगर रवीश में थोड़ा भी आत्मसम्मान बचा होगा तो इस्तीफ़ा दे देगा। दे दिया उसने इस्तीफ़ा। उसके बाद मैंने इस्तीफ़ा दे दिया, ये वाला आपका वीडियो आया, बहुत अच्छा चल रहा था, तीन चार दिन उस टाइप से नहीं आया। फिर आपने जब से godi seth के नाम संदेश और बाकी चीज़ें आपने देना आरंभ कर दिया तो मुझे लग गया कि आप किस राह पे जा रहे हैं। तो आप जो है कम से कम ये जिगर में दम की बात मत कीजिए। जेब में आपके नोटों की कमी हो गई इसलिए अब आप जिगर में दम की बात कर रहे हैं। और जिगर में दम था अडानी के आपके मालिक को ही ख़रीद लिया, उसको कहते हैं। वो कहीं और पैसा लगा सकता था, वो संभवतः यह भी जानता होगा कि इस वेंचर से मुझे कुछ मिलने वाला नहीं है, फिर भी उसने, तो इसको कहते हैं रिस्क लेना कि एक डूबते हुए एक नकारात्मक छवि वाले चैनल को ख़रीद के उसको कुछ अच्छा करना, इसको कहते हैं जिगर में दम होना। ना कि इसको कि पहले छाती ठोक रहे अरे हटा के दिखाओ मुझे, तुम मुझे नहीं खरीद सकते, मैं स्वयं इस्तीफ़ा दे दूंगा। और इस्तीफ़ा दे के आप, आप गिड़गिड़ा रहे कि अरे बताओ मुझे तो हिंदी अखबार वाले भी दो हज़ार रुपया नहीं दे रहे हैं एक कॉलम लिखने के लिए, इतना खौफ है। ये जिगर में दम नहीं है। आप मतलब थोड़ा अपने आप को सॉर्ट आउट कीजिए। और दूसरा, इन्होंने पैसों की कीमत के बारे में बोला है, वैल्यू ऑफ द मनी, कि उनके पैसों की कोई कीमत नहीं है, ताकत है बस। अगर कीमत होती तो मुझे खरीद लेते। ये तो वही बात हुई कि मैं ये पेंसिल हाथ में लिए हुए हूँ और मैं अपने उसको पुलकित को बोलता हूँ तुम्हारी औकात नहीं है पेंसिल खरीदने की। अब मुझे ये मतलब मैं यह पूछ भी नहीं रहा हूँ कि पुलकित को पेंसिल की आवश्यकता है कि नहीं, मैं बस पेंसिल लेके नाचे जा रहा हूँ कि मेरे पास तो ऐसी जादुई पेंसिल है वो खरीद ही नहीं सकता, और उसको फिर जिगर में दम और पता नहीं पैसे की कीमत से अटैच किए जा रहे हैं। Snap out of it Ravish. हर चीज़ जो है दुनिया मतलब सौर मंडल, नाम वैसे रवीश है, रवि का भी स्वामी मतलब सूर्य का भी स्वामी, तो हो सकता है इनको लगता होगा कि इनके कमर के चक्कर जो है आ, मतलब नवग्रह और सैटेलाइट जो है धरती के चंद्रमा, ये सब उन्हीं का चक्कर काटती होगी। रवीश ऐसा नहीं है, अपने नाम को तुम जैसे बोलते थे ना, मतलब बाद में तो खुद को ही मैं ravish kumar बोलने लगे, रवीश मतलब कूड़ा कचरा होता है, तो वही वो असली आपका नाम है, वही आपके साथ मतलब it coincides with you, fits with you perfectly, तो उसी पे आप टिके रहिए। अगला देखिए, इन्होंने अपने आप को फिर से इम्पोर्टेंस देते हुए कि मैं जब शो की परिकल्पना करता था तो किस तरह से करता था, तो उन्होंने यहाँ पे अपने तरह के मीडिया के बारे में आ, मैं दो क्लिप यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, एक Ajit Anjum वाले पे है और एक जो है उन्होंने दिया है Karan Thapar को, वो ये देखिए।
तो उसी तरह से ब्लैक स्क्रीन किया, बहुत कम लोगों को पता था कि मैं ऐसे चाहता हूँ। तो बट डेफिनेटली आप कह सकते हैं कि इस तरह से हम दूसरे चैनल में नहीं कर पाते, इतना बड़ा फैसला हाँ नहीं कर पाते।
हाँ नहीं कर पाते, नहीं कर पाते, सवाल ही नहीं उठता उस तरह से नहीं।
और
आपने बहुत सारी चीजें की।
एक तो वो उस शो के कॉन्सेप्ट को समझने की सलाहियत ही नहीं है, मतलब बाकी लोगों में, मतलब बाकी चैनल खड़े हो जाने से थोड़ी होता है कि जो मैं कर रहा हूँ।
इन्होंने दो चार विलक्षण कार्य किए थे जो भारतीय मीडिया में इनके हिसाब से नहीं हुआ था। अब मैं फिर वापस जो मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि कैसे godi media जैसे शब्द का प्रयोग करना, अब godi seth हो रहे हैं और इसी तरह के शब्दालंकारों से ये, ये कुछ करना चाह रहे थे कि लोग जाने क्या रवीश ने ये शब्द दिया है। आ, अब यहाँ पे क्या है ना कि स्क्रीन ब्लैक आपने किया था तो वो पहले हो चुका है। आपको इमरजेंसी के टाइम का इंडियन एक्सप्रेस बनना था कि उन्होंने एडिटोरियल पूरा काला कर दिया था। तो ये अंधेरा ही आज के टीवी की तस्वीर है, ये बकलोली है। आप मतलब चुनी हुई सरकार को, चूंकि वो आपके हिसाब की नहीं है इसलिए, और वो इमरजेंसी की भी घोषणा उसने नहीं की। इनफैक्ट आपको इमरजेंसी लाने वाली इंदिरा गांधी गा, गांधी जो है अच्छी लगने लगी थी, उसके घर के लोग, राहुल गांधी आपको बड़े अच्छे लगने लगे, उसमें आपको भारत का भविष्य दिखने लगा था। और एक्चुअल आपातकाल जो हुआ था उस पर आपने कभी कुछ बोला नहीं। आपके लिए आपातकाल ये था और उसमें जो है आप तस्वीर काली कर रहे हैं। और जो आतंक के हिमायती अभी यूएपीए की धाराओं के अंदर जेल में सड़ रहे हैं, वैसे लोगों के लिए आपने रामजस कॉलेज के ऊपर जो है उसका आपने प्राइम टाइम में आपने उसका स्पीच जो है लाइव सुनाया था। तो आप मतलब ये सब बोल करके ये, ये जो आपने बोला कि इस तरह के शो को समझने की सलाहियत नहीं है किसी चैनल में, स्वयं किया कुछ और उसको जो है ये बोल रहे हैं कि ये इतना हाई क्लास है ना कि बाकी चैनल कर ही नहीं सकते। भाई बाकी चैनल भी वही सब करता है, नीचे में कोई आग लगा देता है, कोई पानी बरसा देता है, कोई श्रीदेवी टब में कैसी मरी तो उसमें टब में उतर रहा है। आपके भी चैनल के लोग ये सब करते रहे और आपने जो किया वो ऐसा नहीं था कि आपने किसी स्थिति का एक नाट्य रूपांतरण करने के लिए कोई मतलब ढंग से स्क्रिप्ट लिखा और वो क्या, नहीं, आपने अपने बायसेस को, आपके जो भीतर के पूर्वाग्रह हैं उनको आप जो है दिखाने के लिए, उनका चित्रण करने के लिए आपने माइम आर्टिस्ट का प्रयोग किया, आपने स्क्रीन काली की, आप जो है बाकी तरह के हथकंडे अपनाते रहे। तो उसमें ऐसा कुछ विलक्षण नहीं था जिसको आप क्रिएटिव कह सकते हैं, नहीं, ये केवल वही है जैसे वामपंथी है ना, बिहार में 200 लोग मर गए, कोई कोई पोस्टरबाजी कुछ नहीं हो रहा है, एक अखलाक एक तबरेज कहीं कुछ हो जाए तुरंत मुट्ठी हाथ में लिए हुए और इस तरह की बातें, हम लड़ेंगे साथी, ये सब होने लगता है। तो हमें पता चलता है ये ये दोगलापन जो है, इसलिए हमें भटकाने की चेष्टा मत कीजिए।
मीडिया का, भारत का जो मीडिया का 99.99999% मीडिया केवल मोदी सरकार की तारीफ करता है। लाखों करोड़ रुपए लगाकर झूठ और नफरत फैलाने का काम करता है।
यहाँ पे इन्होंने कहा कि भारत में निन्यानवे दशमलव नौ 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 प्रतिशत मीडिया जो है वो मतलब मोदी की तारीफ करने में ही लगा हुआ है और करोड़ों रुपये लगाए जा रहे हैं नफ़रत और झूठ का जहर बांटने में। तो भाई नफ़रत और झूठ तो आप भी बांट रहे थे। आप मुझे बताइए ना कि अखलाक के समय में आप क्या कर रहे थे? जुनैद वाला झूठ किसने फैलाया? जय श्री राम वाले झूठ का सत्यापन आपने कितने बार किया? कितने बार उसका मतलब जितनी भी खबरें और आप ही के एनडीटीवी ने वो गुड़गांव में जो टोपी उतार के फेंक देने वाली बात आई थी और बोला जय श्री राम का ने, वो झूठ बाद में निकला, वो एनडीटीवी का ही था। आप ही का टीवी दिल्ली दंगों के समय में मस्जिदों की छतों पर जो एएनआई के ड्रोन का फुटेज था उसमें पत्थर जमा दिख रहे थे, तो आपने क्लिप करके डाला था। ये सब आपकी कारस्तानी है। तो आप जहर बांट रहे थे, आपने बार-बार जहर बांटा और यही कारण है कि आपकी यह दुर्गति हुई है कि आपको जनता ने भी नकार दिया, आपको नौकरी भी गंवानी पड़ी है और आज आप इस बात पे रो रहे हैं कि 2000 रुपये का हमको कॉलम भी किसी हिंदी अखबार में नहीं लिखने दिया जा रहा। आगे एक ये क्लिप मैं चाहूँगा कि आप देखें, यहाँ पर भी अडानी के ही ऊपर चर्चा है।
क्या अदानी यह ट्वीट कर सकते हैं कि अगर कोई पत्रकार आलोचना करता है तो बीजेपी और मोदी सरकार के मंत्रियों को उसके कार्यक्रम का बहिष्कार नहीं करना चाहिए? कर सकते हैं अदानी ऐसा? चार दिन ट्वीट करेंगे तो अगले दिन ईडी के दफ्तर में स्टूल पर बैठे नजर आएंगे।
यहाँ ये कह रहे हैं कि अडानी जो है अगर ट्वीट कर दे कि फलाना आलोचना कर रहा है बीजेपी का कोई, तो अगले दिन अडानी ईडी के दफ्तर में स्टूल पर बैठे हुए होंगे चार दिन बाद।
क्या वाकई आज के समय में लोगों को लगता है कि ईडी इस तरह से काम कर रही है या सीबीआई इस तरह से काम कर रही है और पहले किसी सरकार में इस तरह से काम नहीं करती थी? अमित शाह को सीबीआई ने जेल में क्यों रखा था? चिदम्बरम के जेल जाने पे आपको समस्या होने लगती है। आपको जो है दो चार छुट भैये जो पत्रकार हैं जो उल्टा सीधा करके और एक्चुअल में जो इलीगल कार्य है उस बल पर कोई जो है यूपी पुलिस पकड़ती है तब आप रोने लगते हैं। लेकिन आपने अर्नब के लिए तो कुछ नहीं लिखा था और जिस तरह से लिखा था वो भी सबको याद है, फेसबुक पे आपने लिखा था। बाकी के लिए तो आप पूरा का पूरा प्राइम टाइम करते हैं। तो आप निष्पक्ष कहाँ पे हैं? आपकी निष्पक्षता कहाँ पे है जो आप ये सब आरोप लगा रहे हैं कि ईडी पकड़ लेगा? कितने लोगों को ईडी ने इस तरह से पकड़ा है और कहाँ क्या साबित हो गया कि झूठा कि ईडी ने कुछ गलत किया है? कहीं पे ऐसा स्टेटमेंट आया है कोर्ट का कि ईडी जो है बिना काम का प्रताड़ित कर रही है? आप अपने मालिक के बारे में तो कभी नहीं बताते, जिनके ऊपर मैं पहले ही बोला, अभी बोल रहा हूँ, 234 करोड़ का आपके दोनों मालिक मालकिन के ऊपर जो है अपना अपनी आमदनी छुपाने का है। तो ये सब पे कभी बोलिए। आगे है इनका Ajit Anjum वाले इंटरव्यू में है और ये बहुत इम्पोर्टेंट क्लिप है। ये बता रहा है रवीश कि इसने अपना प्रोपेगेंडा का तंत्र जो है आठ साल कैसे खड़ा किया था। मैं चाहूँगा आप सुने इसे।
भाई देखिए, अगर मैं रहता 2024 तक तो जो आठ साल में प्राइम टाइम के जरिए मैंने उनके सरकार की तमाम तरह की गलतियों को डॉक्यूमेंट किया था ना, ये साल आने वाला उनको फिर से दोहराने का साल था, बताने का साल था। जितना ऑथेंटिक रूप से मैं बताता और रिकॉर्ड के साथ, इतना रिकॉर्ड किसी भी जर्नलिस्ट के पास नहीं है, किसी भी प्रोग्राम में नहीं है।
यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि मुझे इस समय पर हटाया गया है जब मैं 2024 के चुनाव से पहले पिछले आठ सालों में जितना मैंने काम किया 14 से 22, उसमें मैं सब कुछ इकट्ठा करके लाता और अभी तो माहौल बनाने का समय आया था। ये स्वयं स्वीकार रहा ये आदमी कि ये आदमी एक तरह से हिट जॉब करने के लिए इसने पूरा एक बनाया हुआ था कि इतने दिनों में क्या हो रहा था, और ये इसमें बताता है कि कैसे एनडीटीवी में ये अरेंज करवाता फुटेज कि कब क्या बोला था कब क्या नहीं हुआ, ये सब ये सारी इसकी प्लानिंग थी। और तब ये बोल रहा है कि मुझे इन मौके पे जो है हटा दिया गया। क्या मीडिया का काम यही है?
एक एक साधारण सिंपल सा प्रश्न है कि क्या मीडिया का काम इस तरह का है कि आप एक नकारात्मक अप्रोच लेकर चलें और आप यह दंभ भरें कि आप किसी चुनाव को इन्फ्लुएंस करना चाह रहे हैं, और उस वक्त जब आपसे ये नहीं हो पा रहा है या जब किन्हीं कारणों से आपको जॉब छोड़ना पड़ रहा है, तब आप जो है ब्लेम कर रहे हैं कि नहीं मोदी ने अडानी को फ़ोन किया होगा और उसके बाद उसने ये सब खरीद लिया। इस पर मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगा, ये मैं चाहूँगा कि आप लोग स्वयं यह तय करें कि इस तरह के लोग मीडिया में थे और आपको किस तरह से गुमराह किया जाता रहा था। अब ये एक आगे बोल रहे हैं कि Ajit Anjum वाले में कि कोई चुनाव आए आएगा तो आफ्ताब आ जाता है, कोई चुनाव चुनाव आता है तो कभी हिजाब आ जाता है। ये आप सुनिए।
कोई चुनाव होगा तो आफ्ताब आ जाएगा, कोई चुनाव आएगा तो हिजाब पर मुद्दा आ जाएगा। तो वो सफलता तो मिल रही है उसमें, लेकिन हर समय आप पब्लिक के के स्वाभिमान को ना आप उसको जूता मत मारिए।
अब देखिए कि रवीश स्वयं ही यहाँ पर भी एक्सेप्ट कर रहा है कि उसने जो किया था और जो कर रहा था एनडीटीवी में वो गलत था, क्योंकि चुनाव के समय में ही आप कह रहे हैं कि आफ्ताब आ जा रहा है चुनाव में, आप कह रहे हैं कि हिजाब आ जा रहा है चुनाव के समय, तो आपने भी तो जुनैद, अखलाक, तबरेज ये सब के बारे में खूब लिखा और बोला था। जुनैद आपने कहा गौमांस के हमले में मारा गया, गौमांस के कारण, जबकि वो एक सीट का विवाद था, सत्य सबका बाहर आ गया। अखलाक में आप एक डिस्टेंट रिलेटिव, उस पूरी भीड़ में एक आदमी का भाजपा से कोई कनेक्शन था, उस कारण आपने जो है उसको उस वक्त लॉ एंड ऑर्डर स्टेट का सब्जेक्ट है, सपा की सरकार थी, आपने सपा की सरकार को कुछ नहीं बोला, आपने उसको कैसे घुमा के और किस तरह से एक बार नहीं बार बार घुमाते रहे। आप याद कीजिए रोहित वेमुला का आपने कैसे प्रयोग किया था, आप याद कीजिए कि किस तरह से रोहित वेमुला ने अपने सुसाइड, उसने उस पत्र में लिखा था, नोट में लिखा था कि मेरी मृत्यु को किसी भी तरह से पॉलिटिसाइज ना किया जाए, और रवीश आपने कितना उसको पॉलिटिसाइज किया था। तबरेज एक चोर था कथित तौर पर, और उसको फिर आपने जय श्री राम वाला एंगल देके उसको आप चलाने लगे कि उन लोगों ने, आप जानते हैं कि चोरों के साथ किस तरह से बर्ताव किया जा रहा है। तो ये सब भी तो चुनाव के समय ही इस सब का माहौल बनाया गया था और उसमें आप प्रमुख सेनापति थे विपक्ष के, तो कैसे आप भूल जाते हैं ये सब। अब आगे फिर से मैं Ajit Anjum का ये क्लिप आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे फिर विक्टिम होने की पराकाष्ठा है इस क्लिप में, ये सुनिए आप।
मुझे लगता है कि मैं कह देता हूँ, इसमें क्या फ़र्क पड़ता है। अब आपको जेल में डालना है डाल दीजिए, आप मुझे ज़िंदा नहीं देखना चाहते आपकी मर्जी है। हमने अपनी बात कह दी है। मेरे मन में जो ख्याल आया कि ये लोग धंधा करने लगे हैं, ये लोग पहले से भी होता रहा है, मैं इसको लेके कोई ये नहीं हूँ, लेकिन अब जो हो रहा है ना वो पहले से चली आ रही चीज़ों से हर बार मिला के मत देखिए। आप देखिए कि कितनी रिपोर्टिंग बंद हो गई है। अखबार तक में भीतर मिनिस्ट्री के भीतर तक की बहुत सारी सूचनाएं बंद हो गई हैं। सब ट्विटर की रिपोर्टिंग कर रहे हैं, बहुत कम एक्सक्लूसिव खबरें हैं। जितने भी इन्फ्लुएंसर बने हैं ट्विटर पर, जो न्यूज़ एंकर हैं वहां पर, आप देखिए कि जब आर्टिकल 14 या स्क्रोल या वायर पे कोई इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी आती है, कोई ट्वीट नहीं करता है।
ये स्वयं बोल रहे हैं, मतलब अभी तक इनको न जेल भेजा गया, न कोई इनके ऊपर केस हुआ है, कुछ नहीं हुआ है। एनडीटीवी के ऊपर हुआ है, वो भी इन्फोर्स नहीं किया गया और वो भी एनडीटीवी उसको डिफेंड भी नहीं कर पाई। खाली ये रोना रोती रही कि नहीं प्रेस फ्रीडम है फलाना ढिमका। मैं पठानकोट वाली बात कर रहा हूँ जिसमें स्पष्ट गाइडलाइंस थे। छब्बीस ग्यारह के जो हमले हुए थे उसके बाद था कि आप लाइव कवरेज नहीं कर सकते हैं किसी का, एनडीटीवी ने किया था और उस पर ये लगा था प्रतिबंध एक दिन के लिए, वो उसको इन्फोर्स नहीं कर पाई भाजपा सरकार। तो आपको जेल में कब, मतलब आपको लगा कभी कि आपको जेल में सरकार डाल देगी? नहीं डाला। आपको, आपने आगे बोल दिया कि जिंदा नहीं रखना चाहते तो ठीक है, यही सही। भाई कौन तुमको, मतलब कब तुम्हारी स्टॉकिंग हो रही थी, तुम अपनी गाड़ी से जा रहे थे और कोई तुम्हारा पीछा कर रहा था या कुछ हुआ था? जब पूछा जाता है कि किसी जगह तुम्हारे साथ ऐसा हुआ तो तुम जगह का नाम नहीं बताते, कुछ नहीं बताते हो कि हाँ एक जगह तो मैं मरते मरते बच के आया। रवीश याद करो कि सीएए के टाइम में इंडिपेंडेंट रिपब्लिक ऑफ शाहीन बाग एक बना था, वहाँ पे तुम्हारी एंट्री होती थी और वहाँ पे रिपब्लिक टीवी के पत्रकार को किस तरह से पीटा गया था, एबीपी वालों को किस तरह से पीटा गया, जी न्यूज़ वालों को किस तरह से पीटा गया था, उस पर तो तुमने कभी कुछ नहीं बोला। तो तुम ये कैसे कह रहे हो कि तुम्हारे ऊपर जानलेवा हमले हुए? ये सब तो रिकॉर्डेड है, ये वीडियो में है जितने नाम मैंने गिनाए हैं, और वो एक इवेंट से मैं बता रहा हूँ, किसान आंदोलन के भी समय पे यही सब हुआ है, ये सब हमने देखा है। तो ये क्यों प्रलाप कर रहे हो भाई कि तुम्हारे ऊपर मतलब हमें जेल में डालना, कौन बैठा क्यों मतलब तुम्हारे जैसे कचरे को जेल में डालकर क्यों वहाँ की मतलब गंदगी का मतलब कोई अगर स्वच्छ भारत वाले सर्वे वर्वे में आना होगा तो जेल की रेटिंग घट जाएगी तुम्हारे जैसे कचरे को वहाँ पे अगर डाला जाएगा तो। तुम्हें कोई जेल में क्यों डालना चाहेगा? तुम्हें तो 20 फुट लंबे डंडे से कोई टच नहीं करना चाहेगा, तुम्हारी तो स्थिति यह है। You are, अब तो तुम नॉन एंटिटी हो, तुम क्यों स्वयं को इतना इंपॉर्टेंस दे रहे हो कि नहीं हमको कोई मार देगा, हमको कोई जेल में डाल देगा। इसी में उन्होंने आगे कहा कि ट्विटर पे जो है, ट्विटर से न्यूज आती है, एक्सक्लूसिव खबरें अब नहीं आती। कहाँ से आएंगी? बरखा जो फोन करके कि हाँ इसको पेट्रोलियम दिलवा दूंगी, और वो गया ना तुम्हारा राष्ट्रपति भवन में तुम्हारे चैनल के प्रोग्राम होते थे और तुमने इस बात पर प्रोग्राम किया है कि लाल किला में रखरखाव के लिए डालमिया ग्रुप को अगर जिम्मेदारी दी गई तो तुमने कहा कि लाल किला बेच दिया। अडानी अगर एयरपोर्ट बनाने का लेता है ठेका तो तुम कहते हो एयरपोर्ट ही बेच दिया। रेलवे स्टेशन में अगर कोई कंपनी किसी दूसरे तरीके से आ रही है जिसमें उसका जो है रखरखाव करने के लिए अन्य तरीकों से इस्तेमाल होना, तुम कहते हो रेलवे ही बेच दी। सब चीज़ बेच दी तो खरीदी किसने? किसने खरीद ली? क्या उसके पास स्वामित्व है? तो क्या तुम बरगला नहीं रहे हो ऑडियंस को? तो तुम जो ये कह रहे हो कि एक्सक्लूसिव खबरें नहीं आती, क्यों आएंगी? जो खबर है ट्विटर पे दे रहे हैं मंत्री, उससे खबर बनाओ। एक्सक्लूसिव होना आवश्यक क्यों है? फिर आगे तुम बोल रहे हो कि ना द वायर कोई इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी करता है, वो इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी नहीं होती, हिट जॉब होती है। 370 जब हटा था तो उस वक्त वायर ने क्या क्या गंद मचाया है। वो वहाँ के जो टॉप कॉप थे इम्तियाज, उन्होंने कितनी बार खंडन किया। ये बोल रहे हैं कि नहीं बच्चों को जो है कहीं पे बंद कर दिया गया, बोल रहे हैं कि दवाई की खपत हो गई, वहाँ पे कुछ मिल नहीं रहा है, जेलों में डाला जा रहा है बच्चों, ऐसा कुछ नहीं हो रहा था। ये सारा इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट है तुम्हारा, तुम इसको इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट कहते हो और तुम कहते हो कि कोई इसे ट्वीट नहीं कर रहा है। क्यों करेगा ट्वीट? विष्ठा को क्यों कोई आगे बढ़ाए? उसकी अपनी भी तो क्रेडिबिलिटी होती है, तुम्हारी तो कोई नहीं है, ये मानते हैं, लेकिन जिनकी है उन पर तुम ये क्यों मतलब डाल रहे हो जबरदस्ती का कि नहीं आप भी वायर की रिपोर्ट पे कोई डिस्कशन नहीं होती। आगे इसी से जुड़ा एक वाशिंगटन पोस्ट में स्टैन स्वामी जो था नक्सली, उसको लेकर के एक बार बार वाशिंगटन पोस्ट वाला खबर ला रहा था कि नहीं उसके लैपटॉप पे फलाने विशेषज्ञ के अनुसार जो है हैक कर दिया गया और उस पर फलानी सामग्री डाल दी गई। आप सुनिए ये
स्टैन स्वामी की रिपोर्ट आई है, उसको क्यों नहीं आप शेयर करते हैं?
हम्म, बिल्कुल। और कैसे उनकी डेथ हुई, एक सिपर उनको नहीं दिया गया और एनआईए उसके अगेंस्ट था।
हाँ, नहीं दिया गया। और उनके लैपटॉप में कितनी बार वॉशिंगटन पोस्ट में खबर छपी है।
हम्म।
कोर्ट ने संज्ञान, कोर्ट तो लेना चाहिए था कि कितनी सीरियस बात है, ये बार बार इस तरह की रिपोर्ट क्यों आ रही है कि बाहर से उनके लैपटॉप में, आपके फोन में ये सब चीजें कल प्लांट कर दी जाएं और चार साल के लिए जेल में बंद कर दिया जाए कि हम कोई देश के खिलाफ साजिश कर रहे हैं।
अब डेथ के बाद फिर आ रही है कि लैपटॉप में बाहर से कुछ चीज उसमें माल फंक्शन किया गया। हम्म, हम्म।
अब यहाँ पे रवीश बोल रहा है कि वाशिंगटन पोस्ट की खबर इतनी बार आई और उस पर कोई चर्चा ही नहीं हो रही है, कोर्ट उसका संज्ञान ही नहीं ले रहा है।
भाई कोर्ट का तरीका होता है ना, तुमने बोल दिया कि जस्टिस लोया की हत्या कर दी गई, तो तुम्हारे कहने से नहीं होगा ना, उसके परिवार वाले बोल रहे हैं कि नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ। कोर्ट को जितना एंगल जांचना था वो सब करके, लेकिन तुम जो है रिलेंटलेस परसूट में थे। क्यों? क्योंकि तुम्हें उस वक्त ये साबित करना था किसी सरकार के दबाव में ये कर दिया गया, क्योंकि ये फलाने बेंच में थे, ये सब करके गुजरात में उस वक्त चुनाव होने वाले थे, उसको तुम्हें इन्फ्लुएंस करना था। ये सारा तुमने किया है रवीश। इसलिए जब तुम ये सब बोलते हो कि स्टैन स्वामी के केस में फलाने रिसर्चर ने, पचहत्तर रिसर्चर है रवीश, रिसर्चर की तो ये हालत है कि कोई भी कुछ भी बोल देता है और उसको, वाशिंगटन पोस्ट की अपनी छवि कैसी है, वो क्या कर रहा है उसको देखो जाके, उसको तो मतलब आधे से अधिक अमेरिका उसको तो अखबार मानने को तैयार नहीं है, वाशिंगटन पोस्ट हो या न्यूयॉर्क टाइम्स हो, सब तो सड़े हुए अखबार हैं। और हम ये क्यों फैसिनेट हो कि स्टैन स्वामी के बारे में अमेरिकी कोई व्यक्ति होगा वो बताएगा भारत को, उसके पास कैसे ये डेटा चला गया, उसको कैसे पता चला, उसको एविडेंस किसने पहुंचाया कि उसके लैपटॉप में क्या था, वो कैसे ये क्लेम कर सकता है कि किसी ने हैक करके डाल दिया। हैक करके डालना होता रवीश तो तुम्हारा लैपटॉप हैक हो जाता, तुम्हारे लैपटॉप को हैक करके उसमें कुछ डाल दिया जाता और बहुत इजी हो जाता तुम्हें फंसाना। तुम्हें क्यों नहीं फंसाया गया? वरवरा राव का लैपटॉप क्यों नहीं हैक हो जाता है? बाकी जो नक्सली थे भीमा कोरेगांव वायलेंस में, उनका लैपटॉप क्यों नहीं हैक हो जाता? ये तो बहुत आसान है कहना ना कि जब आप कुछ प्रूव नहीं कर सकते और आपके लैपटॉप पे कुछ मिला है, ये वही बात होगी कि मेरे भतीजे ने ट्वीट कर दिया, ट्वीट खुद किया फ्रस्ट्रेशन में और उसमें कुछ गलती कर दी, अब आप फंस गए हो तो बोले नहीं मेरे भतीजे के हाथ में फ़ोन था, मैं सुरेश रैना वाले ट्वीट की बात कर रहा हूँ। तो ये इस तरह के सिली एक्सक्यूजेज जो है बच्चों वाले, वो तो देना कम से कम बंद करो। अब ये वीडियो देखिए, इसमें ये उस पर बात कर रहे हैं कि मैं हर जगह नहीं जाता, इनवाइट होता हूँ, फिर भी मुझे सोचना पड़ता है कि मैं किसके साथ, मुझे देखना पड़ता है कि मैं फलाने के साथ तो खड़ा नहीं हूँ, ढिकाने के साथ तो। ये आप देखिए वीडियो।
तो मैं स्वभाव से भी था और कुछ थोपा हुआ भी है कि हर जगह हर समय नहीं जा सकते हैं। जाने से पहले सोचना तो पड़ता ही है कि किस तरह के लोगों से मुलाकात होगी, क्या वो हरकत करेगा। तो और ये बातें स्वाभाविक रूप से भी आती हैं कि कहाँ जाना है, नहीं जाना है। तो बहुत तरह के चेक्स एंड बैलेंसेस होते होते अंत में कि छोड़ो हटाओ फिर।
लेकिन मुझे वो तस्वीर जरूर याद है 2014 के लोकसभा चुनाव के समय कि वो प्लेन में बोर्ड कर रहे हैं और बगल में अदानी लिखा हुआ है उस जहाज में।
अब रवीश मुझे यह बताएं कि आप अखिलेश के साथ सेल्फी कभी लेते दिखते हैं, आप अखिलेश के साथ उसके चार्टर्ड प्लेन में बैठे हुए हैं, और चार्टर्ड प्लेन के बारे में तो आपने खूब बोला है दूसरों को कि मुझे ये सब करने का शौक़ नहीं है, लेकिन आप उसमें आप मायावती के साथ स्टेज पे दिखते हैं। आपने एक और क्लिप जो है उसमें यही ये Karan Thapar वाले में आपने बोला, जो आपने अभी देखा कि उसमें ये बोल रहे हैं कि मेरे मन में वो इमेज याद है कि अदानी के प्लेन से मोदी उतर रहे हैं। तो अच्छा है ना भाई, मोदी जब प्राइम मिनिस्टर का जो अपना एरोप्लेन होता है वो जब लेता है, उसे मॉडर्नाइज करवाता है, तब आप कहते हैं कि ये देखो मोदी अपने लिए हवाई जहाज़ खरीद रहा है। और जब वो अदानी के हवाई जहाज़ से चलता है तब भी आपको समस्या होती है। तो भाई आप भी तो दूसरे के हवाई जहाज़ में बैठे थे, आपको क्या आपका ज़मीर नहीं पुकार रहा था उस वक्त? और मोदी तो है ठीक है कि अदानी के हवाई जहाज़ में बैठने से क्या होता है, कल को बोल दो वो टाटा के बस में बैठा था, डीएमआरसी के मेट्रो में बैठा था, तो जहाँ पे बैठा वो उसी का हो जाता है। आपके पास उनके कॉल्यूजन का कि अडानी ने फलाने पार्टी को फंड दिया हो या उसको इलीगली कुछ चीज़ मिल गया हो, इसीलिए तो अब आप लोगों का मजाक उड़ता है कि किसी एयरपोर्ट के टर्मिनल का टेंडर जब निकलता है तो आप लोग को पहले ही लोग बोल देते हैं कि भाई रवीश देखो अपने मालिक को इधर उधर पैसा जमा करके और टेंडर फाइल कर दो, बाद में अडानी अंबानी ले जाएगा तो बोलना मत कि भाई अडानी को दे दिया। ओपन टेंडर होता है, कोई भी उसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। तो अगर कोई बिजनेस हाउस है उस तरह का जो ले सकता है टेंडर और फेयर एंड स्क्वायर वो जीतता है, तो आपको स्थान विशेष में दर्द क्यों होता है भाई? इस पर रवीश को सोचना चाहिए। अब यही आपका रहा ना, मुझे पूरा विश्वास है कि अभी दिल्ली होकर ये भारत जोड़ो यात्रा आएगी तो मुझे विश्वास है कि रवीश जो है राहुल का इंटरव्यू पक्का करेगा या उसके साथ चलता हुआ दिखेगा। ऐसे सारे लोग जो है धीरे धीरे वो उनके नकाब जो है अब उतरते जा रहे हैं।
कि ऐसा व्यक्ति जो मीडिया का रिस्पेक्ट नहीं करता है, उसके सवालों के जवाब नहीं देता है, फीचर इंटरव्यू देता है, जब भी वो एडिटोरियल फ्रीडम की बात करे तो फिर हम सभी को सावरकर की तरफ पत्र लिखकर फ्रीडम की बात करनी चाहिए।
अब यहाँ पे देखिए, मोदी को ये बोल रहा है कि ऐसा व्यक्ति जो मीडिया का जवाब नहीं देता, उसका कोई सम्मान नहीं करता, और फिर अडानी बोलता है कि एडिटोरियल, अडानी को लेके एडिटोरियल फ्रीडम की बात कर रहे हैं, तो हम सबको सावरकर की तरह पत्र लिखकर फ्रीडम की बात करनी चाहिए। सावरकर से पता नहीं इनको कहाँ जलन होती है और कहाँ से धुआं उठता है और इनके जूतों पर जो है उसकी राख जो है पड़ी हुई मिलती है। ये हर बार हम लोग देखते हैं कि अभी भी अभी जो है खड़गे, वो बोल रहे थे कि जब हम लोग, हमारी पार्टी जो है आज़ादी की लड़ाई लड़ रही थी तब ये लोग कहाँ पे थे, इनके घर का तो एक कुत्ता भी नहीं मरा है, इस तरह की बातें। ये सब उसी गैंग का है कि जैसे आज़ादी जो है नेहरू परिवार की या कांग्रेस की बपौती थी, चूँकि उस वक्त अडानी नहीं था इसलिए वो अच्छा बिजनेसमैन नहीं है, उस वक्त बिरला थे और उस वक्त टाटा थे तो इसलिए वो अच्छे हो गए, वो बाय डिफ़ॉल्ट अच्छे औद्योगिक घराने हो जाते हैं। अभी का अंबानी जो है और अभी का अडानी जो है या बाकी जो है वो तो चोर लुटेरा हो जाता है इनकी आंखों में। तो यहाँ पर ये सावरकर से, और सावरकर पे पता नहीं कितने बार भाजपा वाले भी क्यों इन लोगों को एंटरटेन करते हैं कि उस पर जवाब देने लगते हैं कि नहीं उन्होंने माफ़ी नहीं लिखा था। पर नेहरू क्या कर रहा था? नेहरू भी तो जेल गया था ना, उसकी जेल कैसी थी? वो लगता है कि बिना चाटे हुए, और वो भी खुरदरी जीभ से, और वो भी ऐसे जगह पे कि मज़ा ही आ जाए चटवाने वाले अंग्रेज़ों को, उसके बिना संभव था क्या? प्रॉपर बेड है, पढ़ने लिखने के लिए टेबल है, और तुम आलोचना कर रहे हो सावरकर की। मतलब हर भारतीय के लिए सावरकर को जहाँ पे रखा गया था जिस सेल में, वो पूजनीय स्थल होना चाहिए कि ऐसे जगह पे वो रहे थे, और काला पानी का सजा काटने वाले और वहाँ से भाग निकलने वाले व्यक्ति, और तुम बोल रहे हो कि उसकी तरफ मतलब फ्रीडम की माफ़ी मांगनी चाहिए। यही है कि इनका इतिहास बोध भी जब हिला हुआ होता है तो वही कुछ चीज़ें इन्होंने कीवर्ड्स जो है ना इन्होंने गढ़ लिया है, इसी के इर्द गिर्द जो है ये बातें करना चाहते हैं।
एक नकली कुमार को दे दिया लेकिन असली कुमार बैठा रह गया, उसको कभी इंटरव्यू नहीं दिया।
आगे इन्होंने बोला कि नकली कुमार को इंटरव्यू दे दिया और असली कुमार बैठा रह गया। भाई तुम्हें वो बात नहीं होगी, तुम किसी को फोर्स कर सकते हो क्या? तुम्हारी ना व्यूअरशिप है, ना तुम ढंग का, तुम्हारा इंटरव्यू हमने देखा है ना, किरण बेदी से कैसे इंटरव्यू लिया था और तुमने अरविंद केजरीवाल से कैसे इंटरव्यू लिया था, तुमने राहुल गांधी का कैसे 2019 के चुनाव के समय में इंटरव्यू लिया, वो सब दिखता है रवीश। तो तुम ये अपने आप का अधिकार कैसे मान लेते हो कि नहीं मैं हूं एंकर प्राइम टाइम का तो मुझे तो इंटरव्यू मिलना चाहिए? क्यों देगा तुम्हें कोई इंटरव्यू यार? तुम इतने नीच बेगैरत टाइप के ऐसे ऐसे प्रश्न पूछते हो। तुमने किरण बेदी से जो प्रश्न पूछे थे और अरविंद केजरीवाल से जो प्रश्न पूछे थे, वो कोई भी व्यक्ति जाकर देख ले तो पता चल जाएगा कि तुम्हारा एजेंडा क्या रहता है। तो एक एजेंडा के साथ जो बढ़ते हैं उनको क्यों कोई क्यों मतलब ज़बरदस्ती तुमको तुमको जब कोई कैबिनेट मिनिस्टर कुछ नहीं समझता है तो प्रधानमंत्री तुम्हें क्यों देगा? ये तो फिर वही हो गया कि मैं रोने लगूं अचानक, तो वह मुझे मोदी मुझसे डरता है, मुझे नहीं देता है इंटरव्यू। ये तुम्हारे मन की बातें हैं भाई।
जिस पत्रकार को पुलित्जर मिलता है उसे जाने नहीं दिया जाता है पुरस्कार लेने के लिए। जो पत्रकार मार दिया जाता है रिपोर्टिंग के दौरान, दानिश सिद्दीकी, उसे पुलित्जर मिलता है तो प्रधानमंत्री बधाई तक नहीं देते हैं। क्या अदानी दे सकते हैं?
आगे दानिश सिद्दीकी वाला बेचारे को बहुत चुभा रह गया रवीश को कि वो मर गया अफगानिस्तान में जाके और उसको पुलित्जर प्राइज़ मिला और उस पर मोदी ने एक ट्वीट तक नहीं किया। क्यों करेगा? दानिश सिद्दीकी हो या तुम्हारे जैसे लोग हों, उन्होंने हिंदुओं की चिताओं का व्यापार किया था। दानिश सिद्दीकी जब अफगानिस्तान जा सकता है तो यूरोप के भी शहर जा सकता था। वहाँ भी इटली में ताबूतों के लिए लकड़ियों की कमी पड़ गई थी। आज भी कोविड के कारण लगातार मृत्यु हो रही है। क्यों नहीं आ रहा है वो? समाचार में वो तो नहीं दिखता। समाचार में वो कब्रिस्तान में पत्थरों की कतारें जो हैं, लाखों की संख्या, हजार नहीं लाखों में है, वो तो तुमने कभी नहीं दिखाया। वो तो किसी दानिश सिद्दीकी ने नहीं दिखाया। तुमने दिखाया वैसे जगह जलती हुई चिताओं को जो कि बहुत नेचुरल है। कोविड के समय में लोग मर रहे थे क्योंकि वो महामारी है। तुम उसका ब्लेम कर रहे हो मोदी को, और उसके बाद तुम चाह रहे हो कि उसको प्रमोट क्यों नहीं किया। प्रमोट तो तुम्हें भी नहीं किया, तुम इसका भी रोना रो लेते कि मुझे मैग्सेसे मिला और उस पर भी ट्वीट नहीं आया। तो वो तो फिर अनंत संभावनाएं हैं उसके लिए। ये सारे कुछ वीडियोस थे और क्लिप्स। मुझे लगता है कि रवीश अभी कुछ और दिनों तक इसी मूड में रहेगा, और अगर इस तरह के मतलब विक्टिम कार्ड वाले वर्जन रवीश के और आएंगे तो हम उस पर और भी चर्चा करेंगे। ये लंबा वीडियो हो गया, लेकिन आप लोग जुड़े रहें, इसके लिए बहुत बहुत आभार आपका। जाने से पहले आप सबों से अनुरोध करूंगा कि लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। चैनल को जितना सहयोग आप दे सकते हैं दीजिए, इसे फैलाइए, अलग-अलग जगहों पे डालिए इस वीडियो को, इसके क्लिप्स काट कर डालिए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, और इसे जो है आप आगे बढ़ाइए। जुड़ने के लिए बहुत बहुत आभार आपका। नमस्कार।